हेलो एवरीवन, मेरा नाम suraj anand है और rapid boom में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि आज आप सभी को पता ही है कि मैं book रिव्यू करने वाला हूं और वो जो किताब है दोस्तों post independence की किताब है बाय atul kulkarni sir, जो कि हैं हमारे ips Maharashtra cadre से। तो आइए ज़रा ध्यान देते हैं उनकी किताब पर। तो दोस्तों इसी किताब के बारे में आज मैं रिव्यू करने जाने वाला हूं और ये जो किताब है one of my favourite atul kulkarni sir, जो कि ips हैं महाराष्ट्र कैडर से, उनके ही द्वारा ये जो किताब है वो लिखी गई है और ये किताब काफ़ी फेमस है। और ये मान करके चलिए कि जो भी सारी चीज़ें आप लोगों को मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ वो इस किताब के बारे में क्या-क्या पॉजिटिव पॉइंट है। दोस्तों नेगेटिव पॉइंट है नहीं, क्योंकि मैंने खुद इस किताब को पढ़ा है और सारी चीज़ें बहुत अच्छे से कवर इसमें करवाई गई है। तो दोस्तों post independence के लिए, post independence इंडिया के लिए ये जो किताब है वन ऑफ द फेमस किताब है और ओक ब्रिज के द्वारा ये जो पब्लिश किया गया है। अब ज़रा आते हैं किताब के अंदर की तरफ दोस्तों, तो ये post independence की चीज़ें हमारे सामने दर्शाई गई हैं। किस तरह से अगर इसके इंडेक्स पर देखेंगे तो जो चैप्टर हैं, अगर आप मान करके चलिए upsc का सिलेबस उठा करके देखते हैं तो post independence में जो भी टॉपिक्स रेलिवेंट हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं। और उसी के साथ ही साथ तो ज़रा ध्यान देते हैं, कोई सा भी एक अगर टॉपिक उठा कर देखिए तो दोस्तों लास्ट ईयर ऑफ नेहरू, यानी नेहरू के अंतिम दिनों में सिक्सटीज़, नाइनटीन सिक्सटीज़ से लेकर के 64 तक की बातें की गई हैं। इंडो पाक वार 71 से 76 तक की बातें की गई हैं। ना केवल इंडेक्स की ही बातें करेंगे, ज़रा टॉपिक पर भी ध्यान से देखिए। अगर इंडियन, इंडियन independence की अगर बातें की गई हैं तो चैप्टर 1 में जितनी भी सारी चीज़ें कवर होनी चाहिए टॉपिक बाय टॉपिक वाइज इस किताब में दे रखी है। और इस किताब की सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है कि हर एक टॉपिक को हर तोड़ा गया है। और तोड़ने का मतलब क्या है दोस्तों, जब तक हम चीज़ों को तोड़ कर नहीं पढ़ेंगे हमें अच्छे से समझ में नहीं आने वाली है। इवन आप देखिएगा कि जो भी हमारे बलूचिस्तान में हुआ था उसी के साथ ही साथ हर एक टॉपिक को आपको ब-, तोड़ तोड़ के बताया गया है कि the role of USA and USSR, इन जितनी भी लड़ाइयों में जहाँ तक बातें हो रही हैं लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में, उनकी सरकार में क्या-क्या रोल रहा था। और थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो इस किताब का सबसे मुझे फेवरेट पार्ट एक और लगा था दोस्तों, तो ये ज़रा हमारे सर के बारे में ज़रा बातें लिखी हैं, ये एक बार देख लीजिएगा स्क्रीनशॉट लेकर के। और एक इवन ना आप लोगों को यहाँ देखने का मन होगा तो ips atul kulkarni sir को आप गूगल करके भी आप उनके बारे में जान सकते हैं। अब जैसे चैप्टर 1 स्टार्ट हुआ है तो दोस्तों ज़रा ध्यान दीजिए, इंडियन independence की बातें हो रही हैं। यहाँ पर हर एक चैप्टर के शुरुआत में एक कोट दे रखा है। कोट क्यों एक, अ, ज़रूरी है दोस्तों, हमारे आंसर राइटिंग में कोट का जो इंपॉर्टेंस है वो सबसे ज़्यादा दर्शाया जाता है। मेरे आंसर राइटिंग का बैच में आप लोग जुड़िएगा, किस तरह से चीज़ों को लेकर के जाना है वो मैं आप लोगों को वहाँ बताऊँगा। लेकिन किसी भी चैप्टर के शुरुआत में अगर आप जाइएगा तो वहाँ पर कोट्स आप लोगों को दिखेंगे। अगर मान करके चलिए इसका क्या यूज़ है, मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल देता हूँ। अगर मान करके चलिए, जो टॉपिक है, सपोज करें linguistic reorganisation of states in India के बारे में दे रखी हैं, कभी भी इस किताब में, इस किताब से पढ़ने के बाद में आप लोगों को कभी भी आंसर लिखना होगा, अगर आया कि लिंग्विस्टिक रीऑर्गेनाइजेशन में, मतलब लिंग्विस्टिक के हिसाब से, लैंग्वेज के हिसाब से कोई भी चीज़ कैसे डिवाइड होती है, डिस्ट्रीब्यूट होती है, क्या सिग्निफिकेंस होता है, इन सारे कोट से आप शुरू कीजिएगा। और शुरू करने के बाद में जो आपका आंसर होगा ना, वो one of the best answer होगा दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें हैं। और एक और इसमें अच्छी बात क्या है दोस्तों, तो ज़रा ध्यान दीजिएगा, हर एक चैप्टर के बाद में एक समराइज फॉर्म में उसके मैप के फॉर्म में चीज़ें दे रखी हैं दोस्तों। मैप का जो इंपॉर्टेंस है दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि किस तरह से हम शॉर्ट ट्रिक के तौर पे इसको यूज़ करते हैं। और शॉर्ट ट्रिक कहने का मतलब शॉर्टकट में चीज़ों को जल्दी रिव्यू करना हो, जल्दी रिवाइज करना हो, तो मैप का यूज़ करते हैं। तो दोस्तों ये हर एक चैप्टर के बाद में चीज़ें दे रखी हैं कुछ इस प्रकार से। ये जो किताब है काफ़ी अच्छी किताब है और even new economic policy, economic reform, सारी चीज़ों के साथ ही बहुत अच्छा जो समराई है या फिर कह सकते हैं समराइज चीज़ों को दे रखा है, दर्शाया गया है। और ये जो किताब है दोस्तों, वन ऑफ माय फेवरेट किताब है, क्योंकि जो इनके ऑथर हैं या फिर कह सकते हैं कि जिनके द्वारा यह किताब दी गई है, atul kulkarni ips, जो कि हमारे महाराष्ट्र कैडर से हैं, तो ये मेरे one of the favourite inspiration भी हैं। तो इस किताब को ज़रूर लीजिएगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है दोस्तों। तो देखा दोस्तों, ये थी उनकी एक बहुत ही प्यारी सी किताब, जो कि मैं खुद एक एजुकेटर हूँ, एक ऑनलाइन टीचर हूँ, तो मैं ये चीज़ें बता सकता हूँ आपको कि अगर post independence के लिए आप लोग जाइएगा ना, तो उनकी ही किताब को फॉलो करिएगा। क्या-क्या उनके फ़ायदे हैं, क्या-क्या सारी चीज़ें मैंने आज आप लोगों को बताया इस वीडियो के थ्रू, और लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दिया है, वहाँ पर जाइए, क्लिक करिए और तुरंत उसको खरीद करके अपना जो post independence है उसको काफ़ी स्ट्रॉन्ग करिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you और जय हिंद।